मध्य प्रदेश में आने वाली है जोरदार बारिश। किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के कई जिलों में तेज हवाओं के साथ जोरदार बारिश हुई, लेकिन अभी भी मध्यप्रदेश का मौसम बदलने वाला नहीं है, क्योंकि मौसम विभाग के अनुसार आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान भी प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ जोरदार बारिश होने की संभावना बनी हुई है। तो इस वीडियो में हम आगे विस्तार से मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। हम एक एक जिलों के अनुसार मौसम की स्पेशल बात करेंगे, मतलब कि प्रदेश के कौन से ज़िले में बारिश होने की संभावना बन रही है और कौन से ज़िले में बारिश नहीं होगी। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखें और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटे का निशान आए हैं उसे ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, पिछले 24 घंटों के दौरान भी प्रदेश के ग्वालियर, सागर, जबलपुर, इंदौर और होशंगाबाद संभाग के जिलों में कहीं-कहीं पर वर्षा दर्ज की गई और पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश का सर्वाधिक अधिकतम तापमान 41.8 डिग्री सेल्सियस सीधी में दर्ज किया गया। अगर बात करें कि यह बारिश कौन सी है तो यह बारिश प्री मानसून की बारिश है, मतलब कि मानसून के कुछ दिनों पहले जो बारिश स्टार्ट होती है यह वही बारिश है जो तेज हवाओं के साथ कुछ क्षेत्रों में ज़्यादा होती है तो कुछ क्षेत्रों में कम होती है। अब अगर आगे के मौसम अपडेट के बारे में बात करें तो मौसम केंद्र भोपाल के अनुसार जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, भोपाल, रायसेन, सीहोर, विदिशा, धार, उज्जैन, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, हरदा, होशंगाबाद, बैतूल, भिंड, मुरैना और श्योपुर, इन जिलों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेगी और इन जिलों के कुछ क्षेत्रों में गरज चमक के साथ बौछारें गिरने की संभावना है। किसान भाइयों, 26 मई को इन जिलों के कुछ क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा बारिश होगी तो कुछ क्षेत्रों में बहुत कम बारिश होगी, लेकिन इन जिलों में प्री मानसून का असर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो यह थी मध्यप्रदेश के मौसम की जानकारी। आप प्रदेश के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और अभी आपके ज़िले में मौसम की क्या स्थिति है, कमेंट करके अवश्य बताना। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।